वल्कम टुमाइ किचिन आज के वीडियो में आपके साथ । शेर करने जा रूही हूँ इस प्रिंग अनियन के भजिय की रेस्पी तो आएस प्रिंlin के भजिया बनाना सुरू करते हैं इसके साथ ही मैंने टीन चोथाई कप बेसन लिया है स्प्रिंग उन्यान वे बेसन डालने के बाद मैंने तिक्हे खाने के अनुसार तीन से चार हरी मिर्ड बारी काट कर डाल लिया इसके साथ ही मैं इसमें 1-4 टीजपून हिंग डाल दिया है यहां मैंने 1-2 टीजपून अजवाइन को अपने हाथों से क्रस्क करके डाला है इससे फ्लेवर अच्छा आता है इसके बाद मैंने इसमें आधे चमच लाल मिर्श पाउडर आधे चमच हल्दी पाउडर और स्वाद के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है इसके बाद हम सारे चीज़ों को अपने हाथों से मिला देंगे और उसके बाद हम थोड़े थोड़ा पानी डालती हुए इसका एक स्म अच्छी तरह से फूले और उपर आ सके अनुसार हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक स्मूथ बैटर बना लेंगे और उसे अच्छी तरह से फेटते हुए हम लगबग 5-10 मिनट तक फेट लेंगे इसके बाद हम एक कढ़ाई में रिफाइन ऑल हीट करेंगे आप चाहे तो बशीयों को सरसो तेल में विखरें कर सकते हैं और गर्म होने के बद हम चल लेगे कि त्ल अच्छी तरह से गर्म आए कि इसके रहने हम कढ़ाई में बजीयों को छोटे-छोटे साइज में कढ़ाई में डालने के बाद थोड़ी देर तक हम इसे छोड़ देंगे जब तक तेल में ज़ाग रहेगा तब भजी को छेड को नहीं छड़ेंगे क्योंकि इसे अगर हम तुरंद चलाएंगे तो यह आपस में शिपक जाएंगे तेल को खत्म होने का इंतिजार करेंगे, तेल से उठ रहे ज़ाग जब थुदा से चला सकते हैं इसके बात हम इसे चलाते हुए क्रिस्प होने तक medium to low ऑईल में फ्राइब करेंगे भजिया तलते समय है फ्लेम को मेंशा medium to low ही रखना है मीडियम अगर flame को अफिय किजेगा तो भजिया बाहर से क्रिस्प हो जाएंगे लेकिन अंदर से कच्छा रहा जागा इसलिए भजिये को अंदर तक सिखने के लिए ऐल को मेडियम टू लो फ्लेम पर ही गर्म रखना है और उसे ही उलटते पलटते हुए हमें गुल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है जब भजिया गुल्डन ब् जारे से या इस पैचला से तेल को कड़ाई में ही निकालते हुए निकाल लेंगे जिससे की तेल ज्यादा बरबाद नहों और उसके बाद हम सेकेंड बैच को कड़ाई में तलने के लिए डाल लेंगे इस तरह से हम सारे भजिये को तल के निकाल लेंगे जब हम इसे सर्फ क करेंगे तो बशिय को एक साथ कड़ाई में डालकर हलका क्रिस्प कर लेंगे जिससे कि सारे बखिए गर्ण हो जाएं सारे बबगय तलने के बाद हम बजिय के के साथ सर्व कर सकते हैं आप चाहते इसे प्लेन भी कहा सकते हैं यह खाने में काफी टेस्टी होते हैं सर्दियों में स्प्रिंग अनियन आता है तो सर्दियों में एक बार तो जरूर बना के से खाना चाहिए तो आप भी इस तरह से अपने घर में spring onion के भजिये बनाए और मुझे comment में बताए कि आपको मेरी ये recipe कैसी लगी अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आती है तो मेरे वीडियोज को like, share करे और अगर मेरे चैनल को subscribe ना किया हो तो मेरे चैनल को subscribe जरूर करे और मुझे comment में बताए कि आप आगे की वीडियोज में कौन सी recipe देखना चाहते हैं धन्यवाद